हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका हार्दिक स्वागत, वंदन एवं अभिनंदन करती हूँ अपने YouTube channel keep learning with josh में। तो दोस्तों, आज हम हिंदी भाषा साहित्य के बहुमुखी प्रतिभा की धनी व्यक्ति बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी का जीवन परिचय एवं उनकी रचनाओं का अध्ययन करेंगे, जो किसी भी प्रतियोगी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण होंगी। गोस्वामी तुलसीदास जी का नाम लेते ही आंखों के सामने प्रभु श्री राम की प्रतिमा आ जाती है। तुलसीदास राम भक्ति शाखा की प्रतिनिधि कवि हैं। उन्होंने चौहत्तर वर्ष की आयु में रामचरितमानस की रचना की। तो आइए पढ़ते हैं तुलसीदास जी का संक्षिप्त जीवन परिचय एवं उनकी रचनाओं के बारे में। ये है तुलसीदास जी का जीवन परिचय। तुलसीदास जी का जन्म सन 1532 ईस्वी और अगर संवत में पूछा जाएगा तो पंद्रह सौ चौवन विक्रमी संवत में हुआ। उनकी मृत्यु 1623 ईस्वी काशी में हुई और उनका जो जन्म स्थान है वो बांदा उत्तर प्रदेश के राजापुर गांव में हुआ। कुछ विद्वानों के अनुसार उनका जन्म सूकर खेत एटा रायबरेली जिला भी मानते हैं, लेकिन जो सर्वमान्य मत है वो बांदा उत्तर प्रदेश के राजापुर गांव में हुआ है। उनके बचपन का नाम राम बोला है। उनके पिता का नाम आत्माराम दुबे और माता का नाम हुलसी है। उनकी पत्नी का नाम रत्नावली और गुरु जो आध्यात्मिक गुरु या जो दीक्षा गुरु है वो नरहरियानंद या नरहरिदास जी हैं। <clears throat> उनके शिक्षा गुरु शेष सनातन और तुलसीदास जी का जो पालन पोषण किया वो मुनिया नाम की दासी ने किया। इनकी भक्ति का जो भाव है वो दास्य भाव की भक्ति है। तुलसीदास जी के जीवन के बारे में एक कहानी है कि जब इनका जन्म हुआ तो इनके मुख, मुख में पूरे बत्तीस और ये राम नाम का जाप करते हुए इनका जन्म हुआ। ये अभूतपूर्व मूल नक्षत्र में पैदा हुए थे, इसलिए इनके पिता आत्माराम दुबे ने इन्हें मुनिया नाम की दासी को सौंप दिया। इनकी माता की मृत्यु इनके जन्म के समय ही हो गई थी, जिसलिए जिससे कि इनका लालन पालन मुनिया नाम की दासी ने किया।
तुलसीदास जी की जो रचनाएं हैं वो बारह रचनाएं ही प्रमाणिक हैं। आइए देखते हैं। इसमें पहला है रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, दोहावली, गीतावली, श्री कृष्ण गीतावली, रामाज्ञा प्रश्नावली, बरवे रामायण, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, वैराग्य संदीपनी और हनुमान बाहुक। श्री रामचंद्र शुक्ल ने इस ग्रंथ को अप्रामाणिक माना है। तो जो ये हनुमान बाहुक है यह रामचंद्र शुक्ल जी ने इसे अप्रमाणिक माना है। आगे है तुलसीदास राम भक्ति परंपरा के सर्वश्रेष्ठ कवि थे। ये क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट है, कई परीक्षाओं में पूछा जाता है। आगे है तुलसीदास जी की रचनाओं का परिचय। जो जो इनकी सभी रचनाएं हैं वो मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। तो आइए देखते हैं। इसमें पहला है रामचरितमानस। इस ग्रंथ की रचना संवत 1631 1574 ईस्वी में हुई। अगर संवत में पूछा जाएगा तो 1631 और ईस्वी में पूछा जाएगा तो 1574 ईस्वी में हुई। इस रचना को लिखने में दो वर्ष सात माह और 26 दिन का समय लगा। जो रामचरितमानस की रचना बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी ने की, उसको लिखने के लिए दो वर्ष सात माह और छब्बीस दिन का समय लगा। रामचरितमानस की जो भाषा है, कई बार पेपर में पूछा जाता है कि रामचरितमानस की भाषा, तो जो रामचरितमानस की भाषा है वो अवधी भाषा है। इसकी जो शैली या छंद, इसमें दोहा चौपाई शैली है या दोहा चौपाई छंद का प्रयोग हुआ है। रामचरितमानस में सात कांड हैं। ये क्वेश्चन भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। वैसे रामचरितमानस को लेकर हर एक पॉइंट अपने आप में मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो प्लीज़ आप अच्छे से पढ़ें और अच्छे से ध्यान में रखें। कई पेपरों में पूछा जाता है कि रामचरितमानस में कितने कांड हैं, तो यहाँ पे सारे कांड लिखे हैं। इसमें पहला है बाल कांड, दूसरा है अयोध्या कांड, तीसरा है अरण्य कांड, चौथा है किष्किंधा कांड, पांचवा है सुंदर कांड, छठवां है लंका कांड और सातवां है उत्तरकांड। इसकी मैंने यहाँ पे एक ट्रिक भी बनाई है, तो आइए देखते हैं। कई बार पेपर में ये जो सात कांड हैं ये सीरियल वाइज भी पूछा जाता है कि पहला कौन सा है, दूसरा कौन सा है, तीसरा चौथा कौन सा है। तो जब हमको याद होगा तो हम तभी क्वेश्चन को सही कर पाएंगे। तो ट्रिक है कि राम का जन्म हुआ बाल रूप में अयोध्या में, फिर चौदह वर्ष का वनवास हुआ। तो पहला है बाल, बालकांड। तो जो ये बाल रूप में हुआ, सभी ने रामायण देखी होगी, तो आपको श्री राम के जीवन में कई बातें पता होंगी, तो आपको ये ट्रिक इजी लगेगी कि राम का जन्म, आपको भी पता है कि राम का जन्म अयोध्या में हुआ, लेकिन जब जन्म होता है तो सभी क्या होते हैं, बाल स्वरूप में ही है, में ही होता है, बाल स्वरूप में ही जन्म होता है। तो राम का जन्म हुआ बाल रूप में अयोध्या में, फिर चौदह वर्ष का वनवास हुआ। तो जो ये अरण्य है ये वन का पर्यायवाची शब्द है, तो वन को क्या कहते हैं, अरण्य। तो ये तीसरा है अरण्य कांड। फिर वन में रावण के द्वारा सीता हरण किया गया, सीता की खोज में किष्किंधा पहुँचे। आपको भी पता होगा किष्किंधा एक नगरी थी जहाँ बाली और सुग्रीव दोनों भाई रहा करते थे। तो वन में सीता माँ की खोज करते करते वो किष्किंधा नगरी पहुँचे थे। तो ये चौथा है किष्किंधा कांड। फिर उसके आगे है जहाँ उनकी भेंट सुंदर हनुमान जी से हुई। जो हनुमान जी थे वो बाली सुग्रीव के साथ, तो जहाँ उनकी भेंट सुंदर हनुमान जी से हुई। तो ये पांचवा है सुंदर सुंदर कांड, जिसमें ये जो सुंदर कांड है इसमें हनुमान जी के बारे में ही पूरा का पूरा कांड हनुमान जी हनुमान जी को ही समर्पित है। आगे है हनुमान जी को लंका भेजा। तो जो ये लंका है ये छठवें नंबर पे है, यहाँ पे लंका कांड है। आगे है जहाँ अशोक वाटिका में माँ सीता ने माँ सीता को हनुमान जी ने उनके सवालों के उत्तर दिए। जब हनुमान जी लंका पहुँचे और लंका जाकर उन्होंने माँ सीता की खोज की तो उनको माँ सीता अशोक वाटिका में मिली। तो उनको देखकर माँ सीता ने उनसे कई सवाल जवाब पूछे, तो हनुमान जी ने उनके सवालों के उत्तर दिए। तो ये सातवां है उत्तरकांड। आइए एक बार फिर से पढ़ते हैं। राम का जन्म हुआ बाल रूप में, पहला बाल कांड। अयोध्या में दूसरा कांड अयोध्या कांड। फिर चौदह वर्ष का वनवास हुआ, तो ये वन का पर्यायवाची है अरण्य। तीसरा कांड है अरण्य कांड। वन में रावण के द्वारा सीता हरण किया गया, सीता की खोज खोज में किष्किंधा पहुंचे। तो ये चौथा है किष्किंधा कांड, जहां उनकी भेंट सुंदर हनुमान जी से हुई। पांचवा कांड है सुंदर कांड।
हनुमान जी को लंका भेजा गया तो छठवां कांड है लंका कांड, जहां अशोक वाटिका में माँ सीता को हनुमान जी ने उनके सवालों के उत्तर दिए, तो सातवां है उत्तरकांड। अब दूसरी ट्रिक है, अगर आपको ये बहुत लंबा चौड़ा लगी तो आप इसे भी याद कर सकते हैं कि बाल अयोध्या अरण्य किष्किंधा सुंदर लंका उत्तरकांड। तो आप ध्यान रखिएगा, ये इसका सही सीरियल है। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए तो आपको इसे याद तो करना ही पड़ेगा। आगे है दूसरी रचना है विनय पत्रिका। विनय पत्रिका में दो सौ उनासी पद हैं, इसमें शांत रस है और जो विनय पत्रिका की भाषा है वो ब्रज भाषा है। ये क्वेश्चन भी कई बार पेपर में पूछा जा चुका है कि विनय पत्रिका की भाषा क्या है, तो विनय पत्रिका की भाषा ब्रज भाषा है। आगे है कवितावली। कवितावली गोस्वामी तुलसीदास जी की अंतिम रचना है। कवितावली की भाषा भी ब्रज भाषा है और कवितावली में भी सात कांड हैं। आगे है गीतावली। गीतावली की भाषा ब्रज भाषा है, यह एक गीति काव्य है। पांचवा है श्री कृष्ण गीतावली। श्री कृष्ण गीतावली की भाषा ब्रज भाषा है, यह भी एक गीति काव्य है। आगे है रामाज्ञा प्रश्न। रामाज्ञा प्रश्न एक मुक्तक काव्य है और रामाज्ञा प्रश्न की भाषा अवधी है और इसमें जो छंद प्रयोग हुआ है वो दोहा है। सातवां है रामलला नहछू। यह एक प्रबंध काव्य है और इसकी भाषा अवधी है। आगे है जानकी मंगल। जानकी मंगल एक प्रबंध काव्य है और जानकी मंगल की भाषा अवधी है। तुलसीदास जी की जो ये बारह प्रमाणिक रचनाएं हैं, इनमें अधिकतर यही प्रश्न देखने को मिलता है कि विनय पत्रिका की भाषा क्या है, जानकी मंगल की भाषा क्या है, पार्वती मंगल की भाषा क्या है। ये भाषा को लेकर कई बार पेपर में प्रश्न पूछा जाता है। और रामचरितमानस में कितने कांड है, उनका पहला पहले नंबर पे कौन सा कांड है, आखिरी में कौन सा कांड है, तो आप ये ध्यान रखिएगा। आगे है राम और सीता के विवाह का वर्णन है, किसमें, जानकी मंगल में। तो जानकी माँ सीता को ही कहा जाता था। तो जो जानकी मंगल है उसमें राम और सीता के विवाह का वर्णन है। नौवां है पार्वती मंगल, यह भी एक प्रबंध काव्य है इसकी भा, इसकी भाषा भी अवधी है और पार्वती मंगल में शिव पार्वती के विवाह का वर्णन है। अब यहाँ पे आप लोग इजीली याद कर पाएंगे कि जानकी मंगल और पार, पार्वती मंगल ये दोनों प्रबंध काव्य हैं। इन दोनों की भाषा अवधी है। जानकी मंगल में राम और सीता के विवाह का वर्णन है और पार्वती मंगल में शिव और पार्वती के विवाह का वर्णन है। आगे है दसवां दोहावली। यह एक मुक्तक काव्य है। इसकी भाषा ब्रज भाषा है। दोहावली में छंद दोहा और सोरठा है। आगे है ग्यारहवें नंबर पे बरवे रामायण। बरवे रामायण एक मुक्तक काव्य है। बरवे रामायण की भाषा अवधी है। इसमें छंद बरवे छंद है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि बरवे रामायण, तो इसमें छंद भी बरवे छंद का प्रयोग हुआ है और इसमें भी सात कांड हैं। आगे है बारहवें नंबर पे वैराग्य संदीपनी। वैराग्य संदीपनी तुलसीदास जी की प्रथम रचना मानी जाती है। इसकी भाषा भी ब्रज है। यह एक मुक्तक काव्य है और इसमें जो छंद है वो दोहा और सोरठा का प्रयोग हुआ है। आगे है तेरहवें नंबर पर हनुमान बाहुक। तुलसीदास जी ने अपने बाहु रोग से मुक्ति पाने के लिए हनुमान बाहुक की रचना की है। तो जो ये हनुमान बाहुक नामक रचना है इसको श्री रामचंद्र शुक्ल जी ने प्रमाणिक ग्रंथ नहीं माना है, लेकिन ये कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि तुलसीदास जी ने हनुमान बाहु की रचना अपने बाहु रोग से, बाहु यानी कि अपने हाथ में उनके कुछ रोग हो गया हो गया था, तो बाहु रोग से मुक्ति पाने के लिए हनुमान बाहु की रचना की गई। इसमें हनुमान जी की स्तुति है। आगे है महत्वपूर्ण तथ्य। ये मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ये परीक्षा की दृष्टि से अति उपयोगी साबित हो सकते हैं। इसमें पहला है रामचरितमानस की रचना बाबा तुलसीदास जी ने संवत 1631 में चैत्र शुक्ल रामनवमी के दिन, और दिन क्या था, मंगलवार के दिन शुरू की। रामचरितमानस की रचना तुलसीदास जी ने संवत 1631 में चैत्र शुक्ल रामनवमी, जिस दिन राम राम भगवान श्री राम का जन्म हुआ, उन्हीं के जन्म दिवस पर श्री रामचरितमानस की रचना शुरू की। श्री रामचरितमानस की रचना जिस समय तुलसीदास जी ने की उस समय उनकी आयु चौहत्तर वर्ष की मानी गई है। रामचरितमानस की रचना में जो समय लगा वो दो वर्ष ग्यारह माह और सत्ताईस दिन का कुल समय लगा। आगे है रामाज्ञा प्रश्न एक ज्योतिष ग्रंथ है। अगला है रामचरितमानस पर सर्वाधिक प्रभाव आध्यात्म रामायण का पड़ा। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जा चुका है कि रामचरितमानस पर सर्वाधिक प्रभाव किस रामायण का पड़ा, तो ये अध्यात्म रामायण का प्रभाव पड़ा।
आगे है, तुलसीदास जी ने सर्वप्रथम रामचरितमानस रसखान जी को सुनाई। ये क्वेश्चन भी कई बार पेपर में पूछा जा चुका है कि तुलसीदास जी ने सर्वप्रथम रामायण किसको सुनाई, रामचरितमानस सर्वप्रथम किसको सुनाई, तो ये रसखान हैं, रसखान जी हैं जो कि तुलसीदास जी के मित्र थे। तो तुलसीदास जी ने सर्वप्रथम रामचरितमानस रसखान को सुनाई। अगला है, रामचरितमानस की प्रथम टीका अयोध्या के बाबा रामचरण दास जी ने लिखी। अगला है, तुलसीदास जी अकबर के समकालीन थे। ये पेपर, ये क्वेश्चन भी कई बार पेपर में पूछा जा चुका है कि तुलसीदास जी किसके समकालीन थे, तो ये अकबर के समकालीन थे। अगला है, रामचरितमानस की रचना तुलसीदास जी ने स्वांत सुखाय के साथ साथ लोकहित एवं लोकमंगल की भावना के लिए की। अगला है, विद्वानों के द्वारा कही गई उक्तियाँ कि तुलसीदास जी के बारे में विद्वानों ने क्या-क्या उक्तियाँ कही हैं। आइए देखते हैं, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। एक तरफ है विद्वान और एक तरफ है उनके द्वारा कहे गए कथन। पहला है नाभादास। नाभादास जी ने तुलसीदास जी को कलिकाल का वाल्मीकि कहा है। अगला है स्मिथ। तो स्मिथ ने तुलसीदास जी को मुगल काल का सबसे महान व्यक्ति माना है। अगला है जॉर्ज ग्रियर्सन। जॉर्ज ग्रियर्सन ने बुद्ध देव के बाद सबसे बड़ा लोकनायक तुलसीदास जी को माना है। अगला है हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने तुलसीदास जी के बारे में लिखा है कि भारतवर्ष का लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय करने की अपार धैर्य लेकर आया हो। अगला है रामविलास शर्मा। रामविलास शर्मा ने तुलसीदास जी को जातीय कवि की संज्ञा दी है। अगला है अमृतलाल नागर। अमृतलाल नागर ने तुलसीदास जी को मानस का हंस कहा है। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि अमृतलाल नागर ने तुलसीदास जी की जो जीवनी लिखी उसमें उन्होंने तुलसीदास जी को मानस का हंस कहा है। आगे हैं लाला भगवान दीन और बच्चन सिंह। लाला भगवान दीन और बच्चन सिंह ने तुलसीदास जी को रूपकों का बादशाह कहा है। पीछे हो गया, रूपकों का बादशाह कहा है। आगे है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने तुलसीदास जी को अनुप्रास का बादशाह कहा है। आगे है डॉक्टर उदय भानु सिंह। डॉक्टर उदय भानु सिंह ने तुलसीदास जी को उत्प्रेक्षाओं का बादशाह कहा है। और आगे हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने तुलसीदास जी के लिए एक पंक्ति लिखी है कि कविता करके तुलसी न लसे, कविता पालसी तुलसी की कला। ये क्वेश्चन भी कई बार, ये पंक्ति भी कई बार पेपर में पूछी जाती है कि कविता करके तुलसी न लसे, कविता पालसी तुलसी की कला। तो इसमें बार बार तुलसी तुलसी शब्द आया हुआ है, तो स्टूडेंट सोचता है कि शायद ये तुलसीदास जी ने लिखी होगी, लेकिन ये अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी ने तुलसीदास जी के लिए लिखा है। अगला है भिखारी दास जी। भिखारी दास जी ने लिखा है कि तुलसी गंग दुवो भये सुकविन के सरदार। इसमें भी तुलसीदा तुलसी नाम आया हुआ है, तो इसमें भी कंफ्यूजन होता है कि ये पंक्ति भी शायद तुलसीदास जी की होगी, लेकिन ये भिखारी दास जी की है। तो ये था तुलसीदास जी का संक्षिप्त जीवन परिचय, उनकी रचनाएं, उनके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य, विभिन्न विद्वानों की विभिन्न उक्तियाँ जो कि परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।